गेम जीत के आए हो, ये तो होता रहता है। <laughs> मुस्कुराइए भाई।
हिंदुस्तान में क्रिकेट किसी धर्म जैसा है। अपनी टीम से मोहब्बत और उसकी दीवानगी लोगों के सिर चढ़कर बोलती है। यही वजह है कि वनडे विश्व कप फाइनल में टीम इंडिया की हार ने करोड़ों हिंदुस्तानियों को गमजदा कर दिया था। न सिर्फ फैंस बल्कि मैदान में खिलाड़ियों की आंखों में भी हार के आंसू थे। लेकिन बोझिल कदमों से जब खिलाड़ी ड्रेसिंग रूम में पहुंचे ही थे कि तभी हार के गम में डूबे खिलाड़ियों को गले लगाने pm modi dressing room में पहुंच गए। ये उसी यादगार पल की तस्वीरें हैं जिसका जिक्र अब Surya Kumar Yadav कर रहे हैं।
ये आपने देखा, हमारा जैसे ही वर्ल्ड कप ख़त्म हुआ, सब लोग हम ड्रेसिंग रूम में बैठे हुए थे। हमारे देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ड्रेसिंग रूम में आए, सबसे मिले, सबको मोटिवेशन दिया और सबसे मिलके उन्होंने एक ही चीज़ कही, स्पोर्ट है, स्पोर्ट में चलते रहता है, उतार चढ़ाव आते रहते हैं लाइफ में, इसको आपको अपने स्ट्राइड में लेना होगा आगे आगे जाके। जी बिल्कुल, थोड़ा टाइम तो लगेगा ही इससे बाहर आने के लिए, पर उनका जो वो 5-6 मिनट का मोटिवेशन था ड्रेसिंग रूम में सबसे आके मिलना, वही बहुत बड़ी बात है। एक देश का लीडर आपसे आके एक स्पोर्ट्स टीम को एक ड्रेसिंग रूम में मिलके इतना मोटिवेशन दे रहा है, वो बहुत बड़ी बात थी हमारे लिए। और हमने उनके वर्ड्स को अच्छे से सुना, उनके साथ थोड़ा सा टाइम स्पेंड किया
Surya Kumar Yadav सही कह रहे हैं। शायद इंडियन क्रिकेट इतिहास में ये पहला या चुनिंदा मौका रहा होगा जब किसी देश के प्रधानमंत्री हार के बाद अपने देश की टीम का हौसला बढ़ाने पहुंचे होंगे। इसलिए Surya Kumar Yadav ने देश के पीएम का आभार जताया और कहा कि टीम अगले साल T20 विश्व कप में इसी जज्बे के साथ खेलना जारी रखेगी।
और आगे भी जो टूर्नामेंट्स आएंगे हम ट्राई करेंगे उसमें अच्छा खेलने के लिए। और नेक्स्ट ईयर फिर से एक आईसीसी टूर्नामेंट आने वाला है, ऐसे ही जिस तरह से हम इस बार खेले हैं उसी जोश के साथ खेलेंगे और होपफुली जीत हमारी होगी।
भारत के पास अगले साल वेस्टइंडीज और अमेरिका में होने वाले T20 विश्व कप में आईसीसी ट्रॉफी हासिल करने का मौका होगा, यानी अगले साल जश्न का मौका बन सकता है।